Hi friends, welcome to lawmate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sociology and its relation with other social sciences part two. Part one video को ऑलरेडी बन चुका है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हैं। आई रिक्वेस्ट you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए and let's start. Relation between sociology and anthropology. Relation between sociology and anthropology. अब जो टर्म एंथ्रोपोलॉजी है, ठीक है, ये दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। पहला है एंथ्रोपोस, जिसका मतलब होता है मैन, और लोगस का मतलब होता है स्टडी, यानी मैन की स्टडी, लोगों की स्टडी, ह्यूमन बींग्स की स्टडी को हम एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। बेसिकली किस तरीके से ह्यूमन रेस इवॉल्व हुई है उसकी स्टडी को आप एंथ्रोपोलॉजी कह सकते हो। वीडियो के सभी नोट्स आपको हमारे Telegram channel law mate your legal guide पर मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, शेयर भी कर दीजिएगा। अब जो सब्जेक्ट एंथ्रोपोलॉजी है ये दो चीजों में डिवाइड हो जाता है, physical anthropology and cultural anthropology. Further जो आपका कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी है वो और सब डिविजन्स है उसके, जैसे कि social anthropology, archaeology, ethnology etcetera. Anthropology basically हर तरीके के इंसान को स्टडी करती है, हर तरह के जो लोग हैं उनको स्टडी करती है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। कैसे पहला इंसान आया और आज हम किस तरीके से डेवलप्ड कर चुके हैं, अर्लीस्ट पर्सन कौन था और आज का मॉडर्न इंसान कैसा है, उनके बीच का गैप, सब कुछ, वो सब कुछ एंथ्रोपोलॉजी स्टडी करती है। हमारा सोशल सेटअप कैसा है, राइट, हम एक दूसरे से मतलब किस तरीके से कनेक्टेड है, ये सब एंथ्रोपोलॉजी स्टडी करती है। और जब मैं एंथ्रोपोलॉजी की बात कर रही हूँ तो आपको कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा, ये काफ़ी हद तक sociology से रिलेटेड है, आपको एक ओवरलैपिंग दिख रही होगी sociology और एंथ्रोपोलॉजी में, राइट। तो ध्यान से समझो, जो sociology है वो एक ग्रुप लाइफ को स्टडी करती है कि मैं आप मिलकर एक ग्रुप में कैसे बिहेव करेंगे, राइट, एक कॉम्प्लेक्स सोसाइटी में हम और आप मिलकर कैसे बिहेव करेंगे जब हम एक ग्रुप में मिलेंगे, उसको sociology स्टडी करती है। अब एंथ्रोपोलॉजी का जो मेन फोकस रहता है ट्राइबल सोसाइटीज और कल्चर्स पर रहता है। sociology जो है उसको एंथ्रोपोलॉजी पर डिपेंड होना पड़ता है ताकि आज का जो सोशल फिनोमेना है, जो प्रेजेंट टाइम का सोशल फिनोमेना है, उसको sociology समझ पाए। डिफरेंस क्या एंथ्रोपोलॉजी और sociology में? मैंने आपको बताया ना, एंथ्रोपोलॉजी जो है ट्राइबल सोसाइटीज को स्टडी करती है, कल्चर्स को स्टडी करती है। तो क्या हम कह सकते हैं एंथ्रोपोलॉजी उन कल्चर्स को स्टडी करती है जो छोटे हैं और स्टैटिक हैं, जो ज़्यादा बदलते नहीं हैं। ट्राइबल सोसाइटी छोटी रहती है, ज़्यादा बड़ी नहीं रहती हैं, तो उनके कल्चर को बेसिकली वो स्टडी करती है। वहीं अगर आप sociology को देखेंगे तो पूरी सिविलाइजेशन को, जो कि वास्ट और काफ़ी डायनामिक रहती है, उसको स्टडी करती है। तो हम कह सकते हैं sociology का जो स्कोप है वो काफ़ी बड़ा है in comparison to anthropology. Basically anthropology past को काफ़ी हद तक स्टडी करती है कि कैसे हम डेवलप्ड हुए हैं। sociology प्रेजेंट फेनोमेना को स्टडी करती है। अब एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो होते हैं वो सजेशंस आपको नहीं देंगे कि कैसे होना चाहिए कैसे नहीं होना चाहिए, वहीं पर सोशियोलॉजिस्ट आपको सजेस्ट करेंगे कि क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या इंप्रूवमेंट्स आनी चाहिए सोसाइटी में। Next is sociology and psychology.
इंसान बिहेव कैसे करता है, उसके पीछे की साइंस क्या होती है, उसका बिहेवियर किस किन चीज़ों से अफेक्ट होता है, क्यों ऐसा होता है, कभी खराब होता है कभी अच्छा होता है, मूड क्यों आपका खराब होता है, इन सारी चीज़ों को स्टडी करने के लिए हमारे पास है साइकोलॉजी। आपके माइंड से रिलेटेड जो चीज़ें होती है, मेंटल प्रोसेसेस, उनको एक तरीके से साइकोलॉजी स्टडी करती है। आपकी मोटिवेशंस क्या हैं, आप क्यों कोई चीज़ कर रहे हो, को क्यों कोई चीज़ नहीं कर पा रहे हो, आपके फियर्स क्या हैं, डिसऑर्डर्स क्या हैं, माइंड के ऑर्डर्स क्या हैं, ये सब कुछ सोशल साइकोलॉजी में कवर होता है, जो कि एक ब्रांच है साइकोलॉजी की। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा वीडियोस को, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे आने वाले हैं। एक ग्रुप में एक इंडिविजुअल का मेंटल डेवलपमेंट कैसे होता है, फिजिकल डेवलपमेंट तो होता ही है, मेंटल डेवलपमेंट कैसे होता है, एक इंडिविजुअल पर्टिकुलरली किसी ग्रुप लाइफ को कैसे अफेक्ट करता है, एक पूरा ग्रुप मिलकर किसी इंडिविजुअल की लाइफ को कैसे अफेक्ट करता है, ये सब कुछ साइकोलॉजी कवर करती है। बेसिकली एक ग्रुप दूसरे ग्रुप से कैसे अफेक्ट होगा, कैसे डेवलप होगा, ये भी साइकोलॉजी आपको बताएगी। अब जो सोशल साइकोलॉजी है ये sociology की एक तरीके से हेल्प लेती है ह्यूमन बिहेवियर और नेचर को समझने में। हमारे सोशल स्ट्रक्चर में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या इश्यूज हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, वो समझने के लिए सोशल साइकोलॉजी को sociology की हेल्प लेनी पड़ती है। अगर आप लोगों को बदलना चाहते हो तो साइकोलॉजी का बहुत बड़ा रोल होगा, लेकिन अगर आपको सोशल सेटअप समझना है, सोसाइटी किस तरीके से बन चुकी है, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, तो आपको sociology की हेल्प लेनी पड़ेगी। अब ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो सोशल साइकोलॉजी और sociology में सिमिलर हैं, दोनों में ही पढ़ी जाती हैं, जैसे कि पब्लिक ओपिनियन, मॉब बिहेवियर, यानी कि एक झुंड है उसका बिहेवियर सेम कैसे है, ठीक है, जो पूरा झुंड होता है उसका बिहेवियर एक जैसा क्यों होता है, राइट। एक है कि मैंने, आपने आईफोन लिया, मैंने भी आपको देख के आईफोन लिया, फिर कोई मेरा दोस्त है उसने देखा मेरे हाथ में आईफोन है तो उसने भी आईफोन लिया, फिर उसको देख के किसी और ने आईफोन लिया, राइट। तो ये हर्ड मेंटालिटी जो है, एक दूसरे को देखकर काम करना, एक दूसरे से सीखना, ये चीज़ें समझने के लिए sociology और साइकोलॉजी साथ में आते हैं। डिफरेंस क्या है दो डिसिप्लिन्स में? साइकोलॉजी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को पकड़कर स्टडी करती है, लेकिन sociology एक पूरे ग्रुप को स्टडी करती है। sociology बेसिकली आपको ये बताती है कि ग्रुप में सब लोग कैसे बिहेव करते हैं, राइट। वहीं साइकोलॉजी जो है वो मेंटल प्रोसेसेस की बात करती है, sociology जो है वो सोशल प्रोसेसेस की बात करती है। Next is sociology and ethics. Ethics क्या है? कुछ चीजें सही होती हैं, कुछ चीजें गलत होती हैं। मंदिर में चप्पल पहन के जाना गलत है, ये एथिक्स है, राइट। कुछ चीजें सही है जिन्हें फॉलो करना चाहिए, सुबह उठकर सूर्य अर्घ देना चाहिए, ठीक है, सूर्य भगवान को अर्घ देना चाहिए, तो ये क्या है, ये चीज सही है। तो एथिक्स सही और गलत की बात करता है। It is the science of morality, right, कि क्या चीजें सही हैं और क्या चीजें गलत है।
कौन से ह्यूमन एक्शंस सही है, कौन से ह्यूमन एक्शंस गलत हैं, ये आप एथिक्स में देखते हो। एथिक्स एक नॉर्मेटिव ब्रांच ऑफ नॉलेज है, मतलब नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स की बात करती है। हमारा जो मोरल और मेंटल डेवलपमेंट है उसको सोसाइटी अफेक्ट करती है, ठीक है। क्या इंजीनियरिंग कर लो, डॉक्टरी की पढ़ाई कर लो, वकालत कर लो, जो सब कर रहे हैं वो करो, राइट। तो ये सोसाइटी की मेंटालिटी है और इन टर्न जब हम इससे शेप हो जाता है हमारा माइंड, जब हमारी मेंटल प्रोसेसेस इस तरीके से बन जाती है कि जो सोसाइटी करी है उस हिसाब से चलना है, तब हम अपने ग्रुप के स्टैंडर्ड्स उस हिसाब से सेट करने लगते हैं। जिस भी ग्रुप में हम जाते हैं हम उस हिसाब से स्टैंडर्ड सेट करते हैं, क्योंकि हम जहाँ से आ रहे हैं वही चीज़ें हमने सीखी और वही उसी तरीके से हम बिहेव करने वाले हैं किसी भी ग्रुप में अगर हम बैठेंगे तो, राइट। तो सोसाइटी आपको अफेक्ट करती है, आप जहाँ जाते हो आप उस ग्रुप को अफेक्ट करते हो, राइट। जो सोसाइटी ने आपको मोरल स्टैंडर्ड्स दिए हैं वही स्टैंडर्ड्स आप जाके किसी ग्रुप में भी फॉलो करने लगते हो। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, sociology एक तरीके से सोशल ग्रुप्स की बात करती है, डिफरेंट एस्पेक्ट्स जो हैं सोशल लाइफ के, जैसे कि economic aspect, political aspect, religious aspect, moral और कल्चरल एस्पेक्ट्स, इनको भी स्टडी करती है। तो एक तरीके से sociology और एथिक्स डायरेक्टली रिलेटेड है। sociology किसी ग्रुप के बारे में बात करेगी, वहीं जो एथिक्स है वो बताएगी क्या सही है क्या गलत है जो ग्रुप में फॉलो होना चाहिए। जो आपको लग रहा है कि सही है कि हाँ ये ये चीज़ जो मैं करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ ये मेरे लिए अच्छी है, तो वो ध्यान रखिए उस सोशल ग्रुप के लिए भी अच्छी होनी चाहिए, वो सोशली भी अच्छी होनी चाहिए। मान लेते हैं किसी का मर्डर करके आपको अच्छा लग रहा है, लेकिन ये सोशल गुड के लिए तो अच्छा नहीं है ना, सोसाइटी के लिए तो चीज़ अच्छी नहीं है, आप एक डेंजरस क्रिमिनल हो इसका मतलब है, राइट। तो ऐसा नहीं है, जो चीज़ आपको अच्छी लग रही है वो सोसाइटी के लिए भी अच्छी होनी चाहिए, कॉन्फॉर्मिटी होनी चाहिए। sociology और एथिक्स के बीच में क्या डिफरेंस है? sociology जब सोशल इंस्टीट्यूशंस को स्टडी करती है तो वो उन्हें ऐसे देखती है कि वो कैसे थे पहले, पास्ट में वो कैसे थे और प्रेजेंट टाइम में वो कैसे हैं, राइट। लेकिन एथिक्स जब सोशल इंस्टीट्यूशंस को देखती है तो वो ये कहती है कि ये फ्यूचर में कैसे होंगे या इनको कैसे होना चाहिए। sociology एक तरीके से ग्रुप में सबका बिहेवियर स्टडी करती है, वहीं एथिक्स इंडिविजुअली आपका बिहेवियर देखेगी एज मोरल एजेंट्स। sociology देखेगी कि ग्रुप्स जो है, जो सोशल ग्रुप्स हैं उन्हें टाइम के साथ कैसे इंप्रूव कर रहे हैं, कैसे डेवलप कर रहे हैं। वहीं एथिक्स आपको मोरल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेगी कि मोरली आप कितना डेवलप कर रहे हो। लास्ट जो है वो है sociology and Jurisprudence, मतलब sociology and law. Sociology वही सोसाइटी को स्टडी करती है, ठीक है, सोशल बिहेवियर को स्टडी करती है, लेकिन लॉ जो है वो लीगल प्रिंसिपल्स की एंटायर बॉडी कॉन्स्टिट्यूट करता है। एक लॉयर जो है वो ये देखता है कि कौन से रूल्स जो है जो हमें ओबे करने हैं। वहीं जो sociology है वो ये बताती कि लॉ किस तरीके से एक सोशल फिनोमिना है, लॉ एक सोशल फिनोमिना के रूप में, एक सोशल इवेंट के रूप में क्या-क्या करेगा।
जब एक सोशियोलॉजिस्ट लॉ को किसी प्रैक्टिकल वे से स्टडी करता है, ऑब्जर्व करता है उसको सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो लॉ जो है वो सोशियोलॉजी ऑफ लॉ कहलाता है। लीगल सोशियोलॉजी की ब्रांचेज हैं क्रिमिनोलॉजी और पीनोलॉजी, और इन दो ब्रांचेज ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है लॉ मेकर्स की और लॉ एग्जीक्यूटर्स की। उनको ये एक्सप्लेन करने में हेल्प की है कि लॉ एक्चुअल में वर्क कैसे करता है, क्राइम से कैसे डील किया जा सकता है सोसाइटी में, ये सब कुछ ये दो ब्रांचेस बताती हैं। So thank you for watching this video friends and we'll meet soon in the next video. Good luck.